दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं में सामान्य अध्ययन के अंतर्गत UP Special खंड से प्रश्न अवश्य पूछे जाते हैं। इसी को ध्यान में रखकर हम संपूर्ण UP Special को एक साथ प्रस्तुत कर रहे हैं, जो आगामी परीक्षाओं जैसे यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, समीक्षा अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी, सहायक वन संरक्षक तथा कंप्यूटर ऑपरेटर के साथ साथ उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली विभिन्न परीक्षाओं जैसे Lower pcs, Junior Assistant तथा ग्राम विकास अधिकारी आदि के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए ताकि परीक्षाओं में इन प्रश्नों को सही सही अटेम्प्ट कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, यह वीडियो इसका दूसरा भाग है। इसके प्रथम भाग में आपने उत्तर प्रदेश के राजनीतिक प्रशासनिक संरचना, मृदा, कृषि, परिवहन, अर्थव्यवस्था, खनिज संसाधन, ऊर्जा संसाधन तथा ऐतिहासिक धार्मिक स्थलों और कला संस्कृति के संबंध में पढ़ चुके हैं। अब देखते हैं इसके आगे। आज हम शुरू करेंगे उत्तर प्रदेश में शिक्षा और साहित्य से संबंधित प्रमुख प्रश्नों से। तो आइए देखते हैं आज की वीडियो का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना अठारह सौ सत्तासी में हुई थी, इसका प्रारंभ किस कॉलेज के रूप में हुआ था? तो दोस्तों, इलाहाबाद विश्वविद्यालय जो कि आप अब एक केंद्रीय विश्वविद्यालय बन चुका है, इसे म्योर सेंट्रल कॉलेज के रूप में प्रारंभ किया गया था। इलाहाबाद विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना अठारह सौ सत्तासी में हुई थी, इसका प्रारंभ म्योर सेंट्रल कॉलेज के नाम से हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रदेश में प्रारंभिक, माध्यमिक और उच्च शिक्षा के लिए अलग-अलग निदेशालय कब बने थे? तो वर्ष है, सही उत्तर है उन्नीस सौ बहत्तर में प्रदेश में प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च शिक्षा के लिए अलग-अलग निदेशालय बने थे। अगला प्रश्न है, राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब हुई थी? वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में। उन्नीस सौ इक्यासी में राज्य शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना हुई थी। एक प्रश्न है दोस्तों, शिक्षा मित्र योजना। शिक्षा मित्र योजना दो हज़ार दो हज़ार एक में प्रारंभ हुई थी। इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकीकरण करना, मानकानुसार अध्यापक छात्र अनुपात बनाना, ग्रामीण युवा शक्ति को अपने ग्राम में शिक्षा का अवसर प्रदान करना। अगला प्रश्न है, शिक्षा मित्र योजना के तहत शिक्षा मित्रों का चयन कौन करता है? तो दोस्तों, शिक्षा मित्र योजना के तहत शिक्षा मित्रों का चयन ग्राम शिक्षा समिति करती है। अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे बड़ा आवासीय विश्वविद्यालय कौन है? तो ये है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी बी एच यू। ये एशिया का सबसे बड़ा आवासीय विश्वविद्यालय है।
छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों को शिक्षा प्रदान करने के लिए सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ कब किया गया था? तो दोस्तों, सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ 2001-2 में किया गया था। इसका जो उद्देश्य है या थीम है, सभी को शिक्षा सभी को ज्ञान। शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े ब्लॉकों में बालिकाओं की शिक्षा के लिए कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो दोस्तों, शैक्षणिक दृष्टि से जो पिछड़े ब्लॉक हैं या खंड विकास हैं, उनमें बालिकाओं की शिक्षा के लिए कस्तूरबा गांधी बालिका योजना या बालिका विद्यालय योजना सन 2004 में प्रारंभ की गई थी। प्राथमिक स्कूलों में मिड डे मील योजना या मध्याह्न भोजन योजना कब से प्रारंभ की गई? वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे से। कस्तूरबा गांधी विद्यालय योजना को सर्व शिक्षा अभियान में कब से शामिल किया गया था? बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना को सर्व शिक्षा अभियान में सन 2007-8 से शामिल किया गया था। कल्प योजना का संबंध किससे है? दोस्तों, कल्प योजना का संबंध प्राथमिक शिक्षा से है और इसका प्रारंभ वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे से किया गया था। अगला प्रश्न है, भारत सरकार के सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा कंप्यूटर के माध्यम से विभिन्न विषयों के शिक्षा देने की जो योजना है वो क्या है, उसका क्या नाम है? तो भारत सरकार के सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा कंप्यूटर के माध्यम से विभिन्न विषयों की शिक्षा विद्या वाहिनी प्रोजेक्ट के अंतर्गत दी जा रही है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान कब प्रारंभ किया गया? तो राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान मार्च 2009 में प्रारंभ किया गया और ये 14 से 18 वर्ष के बच्चों के लिए ये अभियान चलाया गया था। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद इसकी स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश में कृषि के शोध और विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ नवासी में लखनऊ में की गई थी। और एक प्रश्न और है, उर्दू को प्रदेश की द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया? तो दोनों ही याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना और उर्दू को प्रदेश की द्वितीय राजभाषा के रूप में उन्नीस सौ नवासी का जो वर्ष है, इसी वर्ष उर्दू को राज्य की दूसरी राजभाषा घोषित किया गया था। हिंदी प्रथम राजभाषा है जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस से ही है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय कौन है दोस्तों? तो उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय या open university Rajarshi Tandon Purushottam Das Tandon open university Prayagraj है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में की गई थी। U P R T O U यानी उत्तर प्रदेश Rajarshi Tandon open university Prayagraj में स्थित है।
अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना 1976 में लखनऊ में की गई थी। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान, इसकी भी स्थापना दोस्तों 1976 में लखनऊ में की गई थी। कन्हैया लाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ स्थित है? कन्हैया लाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान आगरा में स्थित है। और उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी, उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी लखनऊ में स्थित है। वर्ष 1972 में इसकी स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र लखनऊ में स्थित है। बाल भारती पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? तो बाल भारती सॉरी भारत भारती पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? तो हिंदी भाषा में दोस्तों अमूल्य योगदान देने के लिए भारत भारती पुरस्कार उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा दिया जाता है। विश्व भारती पुरस्कार एक है, ये किसके द्वारा दिया जाता है? उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान द्वारा विश्व भारती पुरस्कार प्रदान किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी बी एच यू का शिलान्यास किसने किया था? तो 1916 में पंडित मदन मोहन मालवीय ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया था। अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय कौन सा है? तो जगत गुरु राम भद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय चित्रकूट है भारत का प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना सन 2001 में की गई थी। शिक्षा से संबंधित, उत्तर प्रदेश में शिक्षा से संबंधित जो अगला प्रश्न है वो ये है कि भारतीय भाषाओं के रक्षा एवं विकास के लिए हिंदुस्तानी अकादमी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों हिंदुस्तानी अकादमी प्रयागराज में स्थित है और इसकी स्थापना 1927 में की गई थी। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय कितने हैं? तो ये सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या चार है, जो है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अलीगढ़ और भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ और इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रयागराज। ये चार सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, जबकि उत्तर प्रदेश में दो विशेष केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, रानी लक्ष्मीबाई कृषि विश्वविद्यालय झांसी और राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय रायबरेली। तो कुल मिलाकर ऐसे छह केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, लेकिन सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय चार हैं और दो विशेष केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं। अगला प्रश्न है, केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये है दोस्तों सारनाथ वाराणसी में केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान।
आरोग्य और कल्याण पत्रिकाओं का प्रकाशन कहाँ से होता है? तो ये धार्मिक पत्रिकाएं हैं दोस्तों, आरोग्य और कल्याण, इनका प्रकाशन गोरखपुर से होता है। अगला प्रश्न है, हिंदी के प्रथम समाचार पत्र उदंत मार्तंड के संपादक पंडित जुगुल किशोर कहाँ के निवासी थे? तो दोस्तों हिंदी के प्रथम समाचार पत्र जिसका नाम उदंत मार्तंड था, इसके संपादक पंडित जुगुल किशोर थे और ये कानपुर के निवासी थे। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश से निकलने वाला प्रथम हिंदी पत्र कौन सा था? तो ये था बनारस अखबार, उत्तर प्रदेश से निकलने वाला प्रथम हिंदी पत्र, जिसके संपादक गोविंद नारायण धत्ते थे और ये 1845 में प्रकाशित हुआ था। अगला प्रश्न है, प्रदेश से निकलने वाला उर्दू का पहला अखबार कौन सा है? तो ये था दोस्तों सरदल अखबार, जिसका प्रकाशन स्थल आगरा है और इसका प्रकाशन 1846 से हुआ था। हिंदी की प्रतिष्ठित पत्रिका सरस्वती का प्रकाशन कहाँ से होता था? तो दोस्तों सरस्वती का प्रकाशन प्रयागराज से होता था और आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी सरस्वती पत्रिका से जुड़े थे। अगला प्रश्न है, विकलांगों को प्राविधिक शिक्षा के उद्देश्य से doctor Ambedkar institute of technology for handicapped कहाँ स्थित है? तो ये कानपुर में स्थित है। Doctor Ambedkar institute of technology for handicapped Kanpur में स्थित है, जो उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन थे? राष्ट्ररत्न शिव प्रसाद गुप्त महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के संस्थापक थे। इसके अलावा शिव प्रसाद गुप्त द्वारा बनारस में भारत माता मंदिर और हिंदी दैनिक आज का संपादन किया गया था। अब आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश में वन एवं वन्यजीव तथा I F S R 2019 report Uttar Pradesh के संदर्भ में, यानी भारत वन सर्वेक्षण रिपोर्ट जो है 2019 की, उसके संदर्भ में यूपी या यूपी के विशेष संदर्भ में देखते हैं। तो पहला प्रश्न है दोस्तों, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 जारी की गई है और ये जो 2019 की रिपोर्ट है यह कौन सी रिपोर्ट है? तो दोस्तों पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा भारतीय वन सर्वेक्षण के अंतर्गत भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 जारी की गई है, जो सोलहवीं रिपोर्ट है और भारत वन स्थिति रिपोर्ट का प्रकाशन उन्नीस सौ सत्तासी से हो रहा है। तो उन्नीस सौ सत्तासी से होता है इसका प्रकाशन और ये इस क्रम में सोलहवीं रिपोर्ट है। दोस्तों यह रिपोर्ट संपूर्ण भारत में वनों के प्रकार, विस्तार तथा वन संसाधनों के आकलन पर प्रस्तुत की जाती है। इसमें विशेष रूप से उत्तर प्रदेश के संबंध में हम विशेष तथ्यों को पढ़ेंगे। तो दोस्तों I S F R के अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल रिकॉर्डेड वन क्षेत्र सोलह हज़ार पाँच वर्ग किलोमीटर हैं, जो संपूर्ण भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में जो वन क्षेत्र है, रिकॉर्डेड वन क्षेत्र, वो इसके कुल क्षेत्रफल का छः दशमलव आठ आठ प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, कुल रिकॉर्डेड वन क्षेत्र में आरक्षित क्षेत्र कितना है? तो वो है बहत्तर दशमलव सात नौ प्रतिशत। कुल रिकॉर्डेड वन क्षेत्र में संरक्षित वन कितना है? तो ये छः दशमलव नौ आठ प्रतिशत। और कुल रिकॉर्डेड वन क्षेत्र में अवर्गीकृत वन या अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट जो है वो बीस दशमलव दो तीन प्रतिशत है। अगला है दोस्तों, I S F R 2019 के अनुसार राज्य में वनाच्छादन कितना है? तो राज्य में जो वनाच्छादन है वो छः दशमलव एक प्रतिशत है इसके संपूर्ण भौगोलिक क्षेत्रफल का, जो कि चौदह हज़ार आठ सौ पाँच वर्ग किलोमीटर है। अगला प्रश्न है, I S F R 2017 की तुलना में राज्य के वन क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई है? तो दो वर्षों के उपरांत ये जो रिपोर्ट जारी की जाती है, इसमें पिछले रिपोर्ट के तुलना में एक सौ छब्बीस दशमलव छः पाँच वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र में बढ़ोतरी हुई है उत्तर प्रदेश के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में वनाच्छादन या ट्री कवर कितना है? तो ये है दोस्तों तीन दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत, जो कि सात हज़ार तीन सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर आता है। राज्य के कुल क्षेत्रफल में झाड़ियाँ कितनी हैं? तो दशमलव दो चार प्रतिशत या पाँच सौ सत्तासी वर्ग किलोमीटर झाड़ियाँ हैं। और प्रदेश के सर्वाधिक और सबसे कम वन क्षेत्रफल वाले जिले कौन-कौन से हैं? तो दोस्तों सोनभद्र है सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला और भदोही यानी संत रविदास नगर ये सबसे कम वन क्षेत्रफल वाला जिला है। प्रदेश का सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो ये है सोनभद्र, जहां पर कुल वन क्षेत्र 2540 वर्ग किलोमीटर है। और उत्तर प्रदेश का न्यूनतम वन क्षेत्रफल वाला जिला संत रविदास नगर भदोही है, जहां पर मात्र तीन दशमलव एक दो वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्रफल है और ये प्रदेश का न्यूनतम वन क्षेत्रफल वाला जिला है। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक अति सघन वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो ये है लखीमपुर खीरी, जहां पर सर्वाधिक अति सघन वनों का क्षेत्रफल आठ सौ चार दशमलव एक वर्ग किलोमीटर है। सर्वाधिक मध्यम सघन व खुले वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो ये सोनभद्र है। और सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले जिलों का क्रम प्रदेश के ये है, पहले स्थान पे है सोनभद्र, दूसरे स्थान पर चंदौली, तीसरे स्थान पर पीलीभीत, चौथे स्थान पर मिर्जापुर और पांचवें स्थान पर चित्रकूट है। तो ये है सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले जिलों का क्रम प्रतिशतता के आधार पर।
अगला दोस्तों, सबसे कम वन प्रतिशत वाले जिलों का क्रम क्या है? तो कम प्रतिशत वाले जिलों का क्रम है पहले स्थान पर संत रविदास नगर, दूसरे स्थान पर मैनपुरी, तीसरे स्थान पर देवरिया, चौथे स्थान पर बदायूं और पांचवें क्रम पर मऊ है। प्रदेश के सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले जिले कौन से हैं? तो दोस्तों, प्रदेश में सबसे अधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला सोनभद्र है, दूसरे स्थान पर लखीमपुर खीरी, तीसरे स्थान पर मिर्जापुर, चौथे पर पीलीभीत और पांचवें पर चित्रकूट का नाम आता है। अगला प्रश्न है, प्रदेश के सबसे कम वन क्षेत्रफल वाले जिले, तो सबसे कम वन क्षेत्रफल वाला जिला संत रविदास नगर है, उससे ज़्यादा मऊ का है, फिर मैनपुरी है, उसके बाद संत कबीर नगर और फिर देवरिया का स्थान आता है। तो संत रविदास नगर सबसे कम, उससे थोड़ा ज़्यादा मऊ में, उससे ज़्यादा मैनपुरी और फिर संत कबीर नगर और देवरिया का स्थान आता है। सामान्यतः प्रदेश में पाए जाने वाले वनों का प्रकार क्या है? तो ये है दोस्तों उष्णकटिबंधीय वन सामान्यतः उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। प्रदेश में वृक्षारोपण में बढ़ोतरी करने के लिए ऑपरेशन ग्रीन योजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो ऑपरेशन ग्रीन योजना प्रदेश में 1 जुलाई 2001 से चलाई गई थी। और देश में सर्वप्रथम वन्य जीव परिरक्षण संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो ये 1956 में उत्तर प्रदेश राज्य में हुई थी, सबसे पहले वन्य जीव संरक्षण संगठन की स्थापना। अगला प्रश्न है, प्रदेश के एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान दुधवा नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों 1977 में प्रदेश के एकमात्र राष्ट्रीय पार्क दुधवा नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी और ये 1987 से टाइगर रिजर्व भी घोषित कर किया जा चुका है। और दुधवा नेशनल पार्क का जो एरिया है वो लखीमपुर खीरी और पीलीभीत जिलों में आता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रदेश का सबसे पुराना वन्य जीव विहार कौन सा है? तो चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार चंदौली में है। ये प्रदेश का सबसे पुराना वन्य जीव विहार है जो कि उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित किया गया था। सबसे बड़ा वन्यजीव विहार हस्तिनापुर वन्यजीव विहार है, जिसके अंतर्गत मेरठ, मुजफ्फरनगर, हापुड़ और अमरोहा जिलों के क्षेत्र शामिल हैं। अगला प्रश्न है, सबसे छोटा वन्यजीव विहार, तो ये महावीर स्वामी वन्यजीव विहार है ललितपुर में, 5.4 वर्ग किलोमीटर इसका एरिया है। अब आइए देखते हैं प्रमुख वन्यजीव विहार। किशुनपुर वन्यजीव विहार लखीमपुर खीरी में है दोस्तों। कतरनिया घाट वन्यजीव विहार बहराइच में, कैमूर वन्यजीव विहार मिर्जापुर और सोनभद्र जनपद में, कछुआ वन्यजीव विहार वाराणसी में और सोहागी बरवा वन्यजीव विहार महाराजगंज में स्थित है।
राज्य का सबसे पुराना पक्षी विहार कौन सा है दोस्तों? तो सबसे पुराना पक्षी विहार नवाबगंज पक्षी विहार है, जो कि उन्नाव में है, उन्नीस सौ चौरासी में अधिसूचित किया गया था। सबसे बड़ा पक्षी विहार कौन है? तो लाख बहोसी पक्षी विहार कन्नौज में है, जिसका क्षेत्रफल 80 वर्ग किलोमीटर है। सबसे छोटा पक्षी विहार पटना पक्षी विहार एटा में है, जिसका क्षेत्रफल एक वर्ग किलोमीटर है। अब आइए देख लेते हैं प्रदेश के प्रमुख पक्षी विहार, जो कि कभी-कभी मिलान के क्रम में भी पूछता है। तो बखिरा पक्षी विहार संत कबीर नगर में है, सुरहाताल पक्षी विहार बलिया में, पार्वती अरंगा वन्य जीव विहार गोंडा में है दोस्तों, और सैंडी या सांडी पक्षी विहार ये हरदोई में स्थित है। अगला प्रश्न है, प्रदेश सरकार के अंतर्गत शामिल वन्य जीव संरक्षण केंद्र कितने हैं? तो दोस्तों प्रदेश सरकार के अंतर्गत शामिल वन्य जीव संरक्षण केंद्र, इसमें बारह वन्य जीव विहार और तेरह पक्षी विहार हैं। बारह वन्य जीव विहार और तेरह पक्षी विहार हैं दोस्तों। वृक्ष बंधु पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो वृक्षारोपण को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए वृक्ष बंधु पुरस्कार दिया जाता है और इसका प्रारंभ दो हज़ार सात आठ से किया गया था। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कछुआ प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? तो सारनाथ वाराणसी में उत्तर प्रदेश में कछुआ प्रजनन केंद्र स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रदेश में सर्वाधिक स्थानों पर वृक्षारोपण के लिए हरित पट्टी योजना चलाई गई है कब से? तो ये वर्ष 2012-13 से प्रारंभ की गई है हरित पट्टी योजना और ये सार्वजनिक स्थानों पर वृक्षारोपण के उद्देश्य से चलाई गई है। अब आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश के प्रमुख नदी, झीलों और सिंचाई के साधनों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, प्रदेश की अधिकांश नदियों का प्रवाह किधर है? तो दोस्तों प्रदेश की अधिकांश नदियों का प्रवाह उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर है। और गंगा नदी उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस जिले में प्रवेश करती है? तो गंगा नदी उत्तर प्रदेश में सबसे पहले बिजनौर जिले में प्रवेश करती है। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक गंगा तट वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों बदायूं सर्वाधिक बड़ा गंगा तट वाला जिला है। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक या नेशनल वाटरवेज नंबर वन के रूप में क्या है? तो ये है गंगा नदी। गंगा नदी में राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक अधिसूचित किया गया है, जो कि प्रयागराज से हल्दिया तक शामिल है। केंद्र द्वारा गंगा को राष्ट्रीय नदी का दर्जा कब दिया गया था? तो दोस्तों 2008-9 में केंद्र द्वारा गंगा को राष्ट्रीय नदी या नेशनल रिवर का दर्जा दिया गया था।
अगला प्रश्न है, प्रदेश में यमुना नदी का प्रवेश कहाँ से होता है? तो ये सहारनपुर जिले से होता है और राज्य की सर्वाधिक प्रदूषित नदी यमुना ही है। रामगंगा नदी का प्रवेश में प्रवेश प्रदेश में प्रवेश कहाँ होता है? तो कालागढ़ बिजनौर में रामगंगा नदी प्रदेश में प्रवेश करती है। जौनपुर, सुल्तानपुर और लखनऊ किस नदी के तट पर स्थित हैं? तो दोस्तों गोमती नदी के तट पर स्थित हैं जौनपुर, सुल्तानपुर और लखनऊ। गोमती नदी का उद्गम स्थल क्या है? तो ये फुलहर झील पीलीभीत गोमती नदी का उद्गम स्थल है। शालिग्रामी और नारायणी नदी के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों काले पत्थरों या काले सुंदर पत्थरों के प्रवाह के कारण नारायणी नदी के नाम से गंडक को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगर। तो गंगा नदी के किनारे गढ़मुक्तेश्वर, कानपुर, उन्नाव, प्रयागराज, वाराणसी, गाजीपुर और बलिया स्थित हैं। यमुना नदी के तट पर बागपत, मथुरा, वृंदावन, आगरा, इटावा और कौशाम्बी। राप्ती नदी के तट पर गोरखपुर, चित्रकूट दोस्तों मंदाकिनी नदी के तट पर स्थित है। मुरादाबाद रामगंगा नदी के तट पर और सई नदी के तट पर प्रतापगढ़ बसा है। सोन नदी सोनभद्र और गाजियाबाद जो है वो हिंडन नदी के तट पर स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तर प्रदेश में सिंचाई के प्रमुख साधन कौन-कौन से हैं? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में जो सिंचाई के प्रमुख साधन हैं नलकूप, नहर, तालाब, झील और कुएं। नलकूपों से इकहत्तर दशमलव दो प्रतिशत सर्वाधिक सिंचाई की जाती है। नहरों का दूसरा स्थान है जिससे कि अट्ठारह दशमलव दो प्रतिशत सिंचाई की जाती है और तालाब, झील, कुएं और अन्य साधनों के अंतर्गत दस दशमलव एक प्रतिशत सिंचाई की जाती है। अगला प्रश्न है, प्रदेश की सबसे पुरानी नहर कौन है? तो ये है पूर्वी यमुना नहर जो कि 1830 में तैयार हुई थी। प्रदेश में तालाब और पोखरों से सिंचाई किस क्षेत्र में की जाती है? बुंदेलखंड क्षेत्र में। और प्रदेश में सर्वाधिक लंबाई में नहरें किस जनपद में हैं? तो ये है रायबरेली जिले में प्रदेश में सर्वाधिक लंबाई में नहरें विस्तृत हैं, जिसमें कि कुल 2843 किलोमीटर लंबी नहरें हैं। अगला प्रश्न है, प्रदेश की नहर जो जल विद्युत उत्पादन का केंद्र है, तो ये है ऊपरी गंगा नहर। प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली कौन सी है? तो शारदा नहर प्रणाली प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली है। दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, रानी लक्ष्मीबाई बांध नहर कहाँ पर स्थित है? तो झांसी में बेतवा नदी पर रानी लक्ष्मीबाई बांध नहर बनाया गया है।
हथनी कुंड बैराज, हथनी कुंड बैराज किस नदी पे है? तो दोस्तों यमुना नदी पर है। ये पांच राज्यों की संयुक्त परियोजना है, हरियाणा, हिमाचल, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और राजस्थान। बाण सागर बांध और नहर परियोजना किस नदी पे है? तो ये सोन नदी पर है, जो कि तीन राज्यों के मध्य की या तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और झारखंड। ये बाण सागर बांध प्रोजेक्ट है जो कि सोन नदी पर स्थित है। गोकुल बैराज प्रोजेक्ट, तो गोकुल बैराज परियोजना दोस्तों यमुना नदी पर है। ये आगरा और मथुरा की पेयजल को समस्या के निदान के लिए बनाया गया है। लवकुश बैराज योजना ये गंगा नदी पर स्थित है, जो कि कानपुर नगर को पेयजल उपलब्ध कराने के उद्देश्य से है। और आगरा बैराज ये यमुना नदी पर आगरा को पेयजल उपलब्ध कराने के लिए है। गंगा जल परियोजना दोस्तों दिल्ली नोएडा बाईपास के समीप बनाई गई है। नोएडा और गाजियाबाद के लाभ के उद्देश्य से इसका निर्माण किया गया है गंगा जल परियोजना। प्रमुख झीलें और उनका जो अवस्थिति है उसको देख लेते हैं दोस्तों। तो रामगढ़ ताल गोरखपुर में स्थित है, बखिरा झील संत कबीर नगर में, फुलहर झील पीलीभीत में जो कि गोमती नदी का उद्गम स्थल भी है, करेला झील लखनऊ में, औंधी ताल वाराणसी में, लौधी ताल सुल्तानपुर में, सिरसी जलाशय और जिरगो जलाशय मिर्जापुर में, मोती झील और गौर झील रामपुर में, बरुआ सागर और लक्ष्मी ताल झांसी में, शुक्रताल मुजफ्फरनगर में, अलवारा झील दोस्तों कौशाम्बी में स्थित है, दरवन झील अयोध्या में है, बहुत ही महत्वपूर्ण दरवन झील अयोध्या में, मदन सागर झील महोबा में, दहर झील हरदोई में, नौह झील मथुरा में स्थित है, सेखा झील अलीगढ़ में और मेजा जलाशय बांध कहाँ पर स्थित है? तो ये है बेलन नदी पर, मेजा जलाशय बांध बेलन नदी प्रयागराज में स्थित है। अर्जुन बांध नहर दोस्तों कहाँ पर है? तो ये अर्जुन नदी पर हमीरपुर में अर्जुन बांध नहर बनाया गया है। धसान नहर किस पर है? तो धसान नहर परियोजना बेतवा नदी पर है, जिससे झांसी और हमीरपुर को सिंचाई की सुविधा प्राप्त होती है। दोस्तों राजघाट बांध व नहर परियोजना किस नदी पर है? तो ये बेतवा नदी पर है। उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है राजघाट बांध नहर परियोजना। गोविंद बल्लभ पंत सागर बांध किस नदी पर है दोस्तों? तो गोविंद बल्लभ पंत सागर बांध रिहंद नदी पर स्थित है, जो कि सोनभद्र जनपद में है। अब आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश की जनगणना से महत्वपूर्ण प्रश्न। जनगणना 2011 उत्तर प्रदेश की जनगणना से महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है दोस्तों? उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है?
उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस, उन्नीस दशमलव नौ आठ करोड़ उत्तर प्रदेश की जन जनसंख्या है वर्ष 2011 के अनुसार। अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या देश की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो ये है सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत। कुल मिलाकर देखें देखें दोस्तों तो जो देश में जो जनसंख्या है उसका हर छठा आदमी उत्तर प्रदेश का निवासी है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की आबादी में पुरुषों एवं महिलाओं का प्रतिशत कितना है? तो पुरुष हैं बावन दशमलव दो नौ प्रतिशत और महिलाओं का प्रतिशत सैंतालीस दशमलव सात एक है दोस्तों। अगला प्रश्न है, राज्य की कुल आबादी में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो उत्तर प्रदेश में अभी अधिकतम ग्रामीण जनसंख्या निवास करती है, जिनका प्रतिशत सतहत्तर दशमलव सात शून्य है। राज्य की कुल नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो hundred minus seventy seven point seven zero twenty two point three zero यानी बाईस दशमलव तीन शून्य प्रतिशत राज्य की कुल नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में 10 लाख या उससे अधिक जनसंख्या वाले नगरों की संख्या कितनी है? तो ये है सात। दस लाख ही या दस लाख ही नगरों की संख्या उत्तर प्रदेश में सात है। देश की कुल शहरी आबादी में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो ये है दूसरा स्थान जनसंख्या के मामले में और प्रथम स्थान दोस्तों महाराष्ट्र का है। देश की कुल शहरी आबादी में उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान है, जो कि यहाँ पर शहरी आबादी ग्यारह दशमलव सात नौ प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक और न्यूनतम ग्रामीण आबादी वाले जिले कौन से हैं? तो सर्वाधिक ग्रामीण आबादी वाला जिला है प्रयागराज और सबसे कम ग्रामीण आबादी वाला जिला गौतम बुद्ध नगर है दोस्तों। देश में क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल यानी एरिया की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का देश में चौथा स्थान है। पहले स्थान पर राजस्थान, दूसरे स्थान पर मध्य प्रदेश और तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र का स्थान आता है। उसके बाद क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश का चौथा स्थान है। सर्वाधिक जनसंख्या वाले पाँच जिले कौन से हैं उत्तर प्रदेश के? तो सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिलों का क्रम है पहले स्थान पर प्रयागराज, दूसरे पर मुरादाबाद, तीसरे पर गाजियाबाद, चौथे पर आजमगढ़ और पांचवें स्थान पर दोस्तों लखनऊ है। न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले प्रदेश के कौन से हैं? तो सबसे कम जनसंख्या वाला जिला महोबा है, उससे अधिक चित्रकूट है, फिर उससे अधिक हमीरपुर है, उससे अधिक श्रावस्ती और फिर ललितपुर का स्थान आता है। तो सबसे कम जनसंख्या वाला जिला प्रदेश का महोबा है और सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला प्रयागराज है।
अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाले जिलों का क्रम क्या है दोस्तों? तो सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रयागराज में है, दूसरे स्थान पर आजमगढ़ में और तीसरे स्थान पर जौनपुर में है। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक शहरी आबादी वाला जनपद, तो सर्वाधिक शहरी आबादी वाला जनपद गाजियाबाद है। सबसे कम आबादी वाला यानी सबसे कम शहरी आबादी वाला जिला कौन सा है? तो ये है श्रावस्ती। श्रावस्ती में अधिकतम जनसंख्या जो है वो ग्रामीण जनसंख्या है। अगला प्रश्न है, जनगणना के अनुसार सर्वाधिक पुरुष और महिला जनसंख्या वाला जिला कौन है? तो जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक पुरुष और महिला जनसंख्या वाला जिला प्रयागराज है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश का सबसे कम ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो गौतम बुद्ध नगर सबसे कम ग्रामीण जन आबादी वाला जिला है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला जो राज्य है वो कौन सा है? तो 2011 के अनुसार सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। अगला प्रश्न देखते हैं जनगणना एवं नगरीकरण से, तो जीरो से छः आयु वर्ग में सर्वाधिक आबादी वाला जिला कौन सा है? प्रयागराज है। जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या में सर्वाधिक आबादी वाला जिला। अगला प्रश्न है, जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो ये है दोस्तों पंद्रह दशमलव चार एक प्रतिशत, जबकि 2001 की जनगणना में जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या उन्नीस प्रतिशत थी। तो जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या में कम, कमी आई है। अगला प्रश्न है, जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या में सर्वाधिक प्रतिशत अनुपात किस जिले का है? तो ये है बहराइच जिले का, जहां पर जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या की प्रतिशतता अट्ठारह दशमलव सात सात प्रतिशत है और सबसे कम ये कानपुर नगर का है, जहां पर जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या ग्यारह दशमलव एक तीन प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक और सबसे कम शिशु लिंगानुपात वाले जिले कौन से हैं? तो सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला है बलरामपुर, जहां पर शिशु लिंगानुपात 950 है और सबसे कम लिंगानुपात शिशु लिंगानुपात वाला जिला बागपत है, जहां पर 841 शिशु लिंगानुपात है। अगला प्रश्न है, जीरो से छः आयु वर्ग का लिंगानुपात कितना है? तो प्रदेश में जीरो से छः आयु वर्ग का लिंगानुपात 902 है, जबकि 2001 में ये 916 था। इस प्रकार देखा जाए तो जीरो से छः आयु वर्ग के लिंगानुपात में 14 की कमी हुई है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का जनघनत्व कितना है? आठ सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर उत्तर प्रदेश का जनघनत्व है। दोस्तों 2011 में भारत का जनघनत्व तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। 2011 में अगर जो उत्तर प्रदेश का देखें जनघनत्व तो ये आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है और भारत का यानी तुलनात्मक रूप से देखें तो भारत का केवल तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार प्रदेश के सर्वाधिक जनघनत्व वाले जिले कौन से हैं? तो पहले स्थान पर गाजियाबाद, दूसरे स्थान पर वाराणसी, तीसरे स्थान पर लखनऊ, चौथे पर भदोही और पांचवें स्थान पर कानपुर नगर आता है प्रदेश में सर्वाधिक जनघनत्व वाले जिलों के रूप में। अगला प्रश्न है, प्रदेश के न्यूनतम जनघनत्व वाले जिलों का क्रम क्या है? तो न्यूनतम जनघनत्व पहले स्थान पर ललितपुर, दूसरे पर सोनभद्र, तीसरे पर हमीरपुर, चौथे स्थान पर महोबा और पांचवें स्थान पर चित्रकूट है। जनगणना 2011 के अनुसार कुल साक्षरता सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत है। इसमें पुरुष और स्त्री साक्षरता कितनी है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की जो जनगणना का साक्षरता अनुपात है वो सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत है, जिसमें पुरुषों की जो साक्षरता दर है वो सतहत्तर दशमलव तीन शून्य प्रतिशत और महिलाएं सत्तावन दशमलव दो शून्य प्रतिशत साक्षर हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सर्वाधिक साक्षरता वाले जिलों का क्रम कौन सा है? तो सर्वाधिक साक्षर जिला गौतम बुद्ध नगर है, दूसरे स्थान पर कानपुर नगर, तीसरे स्थान पर औरैया, चौथे पर इटावा और पांचवें पर गाजियाबाद का नाम आता है। अगला प्रश्न है, प्रदेश का सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो प्रदेश का सबसे कम साक्षरता वाला जिला श्रावस्ती है, जिसकी साक्षरता सत्तावन दशमलव एक छः प्रतिशत है। सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो ये है कानपुर नगर। और प्रदेश में महिला और पुरुष साक्षरता के बीच का अंतर कितना है? तो दोस्तों प्रदेश में महिला और पुरुष के बीच साक्षरता का अंतर बीस दशमलव एक प्रतिशत है। बीस दशमलव एक प्रतिशत प्रदेश में महिला और पुरुष साक्षरता के बीच अंतर है। सर्वाधिक और सबसे कम महिला पुरुष साक्षरता अंतर वाले जिले कौन से हैं? तो सबसे अधिक महिला पुरुष साक्षरता अंतर वाला जिला महाराजगंज है, जबकि सबसे कम महिला पुरुष साक्षरता अंतर वाला जिला कानपुर नगर है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात 2011 की जनगणना के अनुसार 912 है, जो कि राष्ट्रीय लिंगानुपात की तुलना में कितना है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात या सेक्स रेशियो 2011 की जनगणना के अनुसार 912 है, जो कि राष्ट्रीय लिंगानुपात की तुलना में 31 कम है। भारत का जो राष्ट्र लिंगानुपात है या राष्ट्रीय लिंगानुपात नौ सौ तिरालीस है, जबकि उत्तर प्रदेश का 912 है।
अगला प्रश्न देखते हैं, प्रदेश के सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले कौन से हैं? तो पहले स्थान पर सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला जौनपुर है, जिसका लिंगानुपात 1024 है। दूसरे स्थान पर आजमगढ़, जिसका लिंगानुपात 1019 और तीसरे स्थान पर देवरिया है, जहां पर लिंगानुपात 1017 है। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला गौतम बुद्ध नगर है, जहां पे लिंगानुपात मात्र आठ सौ इक्यावन है। अगला प्रश्न है, 2001 से 11 के दौरान प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर कितनी रही है? तो प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर बीस दशमलव दो दो प्रतिशत रही है 2001 से 2011 की जनगणना के दौरान। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रदेश का सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? तो ये है गौतम बुद्ध नगर, सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला, और न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला जिला कानपुर नगर है। प्रदेश के सर्वाधिक नगरीकरण प्रतिशतता वाले जिले कौन से हैं? तो सर्वाधिक नगरीकरण प्रतिशतता वाला जिला गाजियाबाद है, दूसरे स्थान पर लखनऊ और तीसरे स्थान पर कानपुर नगर आता है। प्रदेश के कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति जनसंख्या कितने प्रतिशत है? तो दोस्तों, प्रदेश के कुल जन जनसंख्या में अनुसूचित जाति यानी शेड्यूल्ड कास्ट की जनसंख्या बीस दशमलव छः नौ प्रतिशत है और देश में कुल अनुसूचित जाति की जो प्रतिशतता है वो सोलह दशमलव छः प्रतिशत है। देश में अनुसूचित जाति की प्रतिशतता जनसंख्या के अनुपात में सोलह दशमलव छः प्रतिशत है, जबकि उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति की जनसंख्या बीस दशमलव छः नौ प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, जनसंख्या की दृष्टि से देश में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। और प्रदेश का सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाले जिले कौन से हैं? तो प्रदेश में दोस्तों सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाले जिलों में पहले स्थान पर सीतापुर, दूसरे स्थान पर इलाहाबाद और तीसरे स्थान पर हरदोई है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या तथा न्यूनतम अनुसूचित जनजाति वाले जिले कौन से हैं? सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति यानी शेड्यूल्ड ट्राइब जनसंख्या सोनभद्र में है और न्यूनतम अनुसूचित जनजाति वाला जिला बागपत है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशतता के आधार पर सर्वाधिक प्रतिशतता वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति प्रतिशतता वाला जिला कौशाम्बी है, प्रयागराज से सटा हुआ कौशाम्बी, जहां पर अनुसूचित जाति की प्रतिशतता चौंतीस दशमलव सात दो प्रतिशत है।
अब आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का प्रतिशत 2011 की जनगणना के अनुसार कितना है? तो ये है दोस्तों दशमलव छः प्रतिशत। दशमलव छः प्रतिशत उत्तर प्रदेश की जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या है। अगला प्रश्न है, भारत की जनसंख्या में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो भारत की कुल जनसंख्या में आठ दशमलव छः प्रतिशत अनुसूचित जनजातियां हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाले जिले कौन से हैं? प्रदेश में सर्वाधिक शेड्यूल्ड ट्राइब जनसंख्या वाले जिले पहले स्थान पर सोनभद्र, दूसरे स्थान पर बलिया, तीसरे स्थान पर देवरिया, चौथे स्थान पर कुशीनगर और पांचवें स्थान पर ललितपुर है दोस्तों। तो प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या सोनभद्र, बलिया, देवरिया, कुशीनगर और ललितपुर। अगला प्रश्न है, प्रदेश में सबसे कम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाले जिले, सबसे कम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जिला बागपत है, उसके बाद कन्नौज, फिर बदायूं, एटा और कासगंज। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाले जिलों का क्रम कौन सा है? तो दोस्तों याद रखिएगा, प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या और प्रतिशतता दोनों के मामले में भी सोनभद्र पहले स्थान पर है, जबकि दूसरे स्थान पर प्रतिशतता के मामले में ललितपुर, तीसरे स्थान पर देवरिया, चौथे स्थान पर बलिया और पांचवें स्थान पर कुशीनगर है। अगला प्रश्न है, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति प्रतिशतता वाले जिले बढ़ते क्रम में कौन से हैं? तो पहले स्थान पर बागपत है, यहाँ पे न्यूनतम या सबसे कम अनुसूचित जनजाति पाई जाती है अनुसूचित जनजाति प्रतिशतता। फिर दूसरे स्थान पर कन्नौज, तीसरे स्थान पर बदायूं, चौथे पर बुलंदशहर और पांचवें स्थान पर मुजफ्फरनगर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों का लिंगानुपात कितना है? तो ये नौ सौ इक्यावन है। और जनसंख्या की दृष्टि से राज्य की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी जनजाति थारू जनजाति है दोस्तों। अगला प्रश्न है, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटी जनजाति, तो ये है बनरावत। और प्रदेश में सूचीबद्ध अनुसूचित जनजातियों की संख्या कितनी है? तो प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों की संख्या बारह है। 2003 से पूर्व थारू और बुक्सा दो जनजातियां ही अनुसूचित जनजातियों की श्रेणी में थीं, जबकि 2003 में इनको इनकी संख्या बढ़ाकर बारह कर दी गई है। तो अब प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों की संख्या कुल बारह है।
अगला प्रश्न है, प्रदेश में थारू जनजाति कहाँ निवास करती है? तो दोस्तों थारू जनजाति का निवास स्थान तराई क्षेत्र है, जिसमें मुख्य रूप से महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती, बहराइच और गोरखपुर तथा लखीमपुर खीरी का नाम आता है। अगला प्रश्न है, थारू अपने को किस वंश का मानते हैं? तो ये अपने को किरात वंशी मानते हैं। लठभरवा भोज किसमें दिया जाता है? थारुओं में। थारुओं का प्रमुख त्यौहार कौन सा है दोस्तों? तो थारुओं का प्रमुख त्यौहार बजहर है, जो कि बैसाख बैसाख और ज्येष्ठ मास में मनाया जाता है। दीपावली को शोक के रूप में मनाने वाली जनजाति कौन सी है? तो वो थारू जनजाति है, जो दीपावली को शोक के रूप में मनाती है। और थारू जनजाति के बच्चों के लिए कहाँ पर महाविद्यालय स्थापित किया गया है? थारू जनजाति के बच्चों के लिए महाविद्यालय लखीमपुर खीरी में स्थापित किया गया है दोस्तों। बुक्सा या भोक्सा जनजाति का निवास कहाँ पर है? तो बुक्सा या भोक्सा जनजाति बिजनौर में मुख्य रूप से निवास करती है। बुक्सा जनजाति का संबंध किससे माना जाता है? तो पतवार राजपूत वंश से बुक्सा जनजाति का संबंध माना जाता है। हिंदुओं की तरह वर्ण विभाजन किसमें पाया जाता है? बुक्सा जनजाति में हिंदुओं की तरह वर्ण विभाजन की प्रथा प्रचलित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बुक्सा हिंदू धर्म को मानते हैं, इनकी सबसे पूज्य देवी कौन सी है? तो बुक्सा की सबसे पूज्य देवी काशीपुर की चामुंडा देवी हैं। खरवार जनजाति के लोगों का निवास क्षेत्र कौन सा है? खरवार जनजाति मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर, सोनभद्र, देवरिया, बलिया और चंदौली जिलों में निवास करती है। खरवार किस धर्म को मानते हैं? तो खरवार दोस्तों हिंदू धर्म को मानते हैं। कर्मा लोक नृत्य किसमें प्रचलित है? कर्मा जो कि उत्तर प्रदेश का एक महत्वपूर्ण लोक नृत्य है, आप याद रखिएगा ये खरवार जनजाति में प्रचलित है। और खरवार जनजाति मुख्य रूप से सोनभद्र, मिर्जापुर, देवलिया, देवरिया, बलिया और चंदौली में निवास करती है, मुख्य रूप से सोनभद्र और मिर्जापुर में। और कर्मा खरवार जनजाति में प्रचलित इनका लोक नृत्य है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2003 से पूर्व उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जातियां कितनी थीं? तो मात्र दो जातियां उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजातियां थीं, थारू और बुक्सा। अब वर्तमान में 12 जनजातियां अनुसूचित जनजातियों के रूप में अधिसूचित की गई हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, महीगीर जनजाति कहाँ निवास करती है? तो बिजनौर जिले के नजीबाबाद क्षेत्र में महीगीर जनजाति निवास करती है। महीगीर की अर्थव्यवस्था का मुख्य स्रोत क्या है? तो ये मछली पकड़ते हैं। और महीगीर जनजाति के लोग किसके अनुयायी हैं? ये इस्लाम धर्म के अनुयायी हैं। सहरिया जनजाति प्रदेश में कहाँ मिलती है? ललितपुर में दोस्तों सहारिया जनजाति मिलती है।
परहिया, बैगा, पनिका, पंखा, अगरिया, पथारी, चेरो, भुइयां, भुनिया, ये सभी जनजातियां कहाँ निवास करती हैं? तो याद रख करिए, याद रखिएगा एक बार फिर से, परहिया, बैगा, पनिका, पंखा, अगरिया, पथारी, चेरो, भुइयां, भुनिया, ये सभी जनजातियां सोनभद्र में निवास करती हैं। अगला प्रश्न है, प्रदेश के किन जिलों में एक भी जनजाति नहीं पाई जाती है? तो दोस्तों फैजाबाद और जालौन में एक भी जनजाति नहीं पाई जाती है। कर्मा लोक नृत्य का संबंध किस जिले से है? तो सोनभद्र जिले से कर्मा लोक नृत्य का संबंध है, जबकि कर्मा लोक नृत्य खरवार में या खरवार जनजाति में प्रचलित है, जो मुख्य रूप से सोनभद्र में निवास करते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश जनजाति विकास निदेशालय किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है? उत्तर प्रदेश जनजाति विकास निदेशालय समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत कार्य करता है। और उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाति जनजाति शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, उत्तर प्रदेश अनुसूचित जाति जनजाति शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान ये आपके लखनऊ में स्थित है। अब आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश में स्थित प्रमुख संस्थान एवं संगठन। उत्तर प्रदेश में जो प्रमुख शोध संस्थान और संगठन स्थापित हैं उनके बारे में जानते हैं। पहला है Indian sugar cane research institute. Indian यानी चीनी अनुसंधान संस्थान, चीनी अनुसंधान sugar cane sorry sugar cane गन्ना है। इंडियन भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान ये लखनऊ में स्थित है। याद रखिएगा दोस्तों, Indian sugar cane research institute Lucknow में स्थित है। Central drug research institute C D R I, C D R I आपका लखनऊ में है। Indian institute of sugar technology चीनी अनुसंधान संस्थान ये कानपुर में स्थित है। तो याद रखिएगा, इंडियन शुगर केन यानी गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है, जबकि चीनी अनुसंधान संस्थान आपका कानपुर में स्थित है। पशु जैविक अनुसंधान संस्थान, पशु जैविक औषधि संस्थान आपका लखनऊ में स्थित है। दोस्तों एक बात और याद रखिएगा, पशु जैविक औषधि संस्थान ये मुख्य रूप से पशुओं के लिए टीके का निर्माण यहाँ पर किया जाता है। इंडियन पल्सेज रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? दलहन अनुसंधान संस्थान ये कानपुर में है। क्लाथ या कपड़ा रिसर्च इंस्टीट्यूट गाजियाबाद में है। सेंट्रल टेक्सटाइल इंस्टीट्यूट कानपुर में है। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान महत्वपूर्ण है, केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान मखदूम मथुरा में स्थित है। Central potato research centre Meerut में है, मेरठ में है central potato research centre. Central mango research institute Lucknow में स्थित है।
अगला है खाद्य अनुसंधान एवं मानकीकरण प्रयोगशाला। खाद्य अनुसंधान एवं मानकीकरण प्रयोगशाला गाजियाबाद में है। भारतीय कालीन औद्योगिक संस्थान, कालीन औद्योगिक संस्थान दोस्तों भदोही में है और भदोही को कालीन का जो कैपिटल है वो भी कहा जाता है। राजीव गांधी पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट अमेठी में स्थित है। National institute of fashion technology ये रायबरेली में है और Indian veterinary research institute Bareilly में स्थित है। Indian veterinary research institute Bareilly. दोस्तों सेंट्रल एविएशन या पक्षी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तो ये इज्जत नगर बरेली में स्थित है, central aviation research institute. National research centre for meat, national research centre for meat या मांस के लिए जो राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र है वो इज्जत नगर बरेली में है। और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी दोस्तों ये रायबरेली में है। सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट आगरा में स्थित है और national parachute training college Agra में है। सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट और central parachute training college Agra में स्थित हैं। एक महत्वपूर्ण संस्थान देखिए, V V Giri national labour institute. V V Giri national labour institute Noida में स्थित है। Indian institute of vegetable research, दोस्तों भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान या भारतीय साग भाजी अनुसंधान संस्थान वाराणसी में स्थित है। Central grassland and fodder research institute आपका झांसी में स्थित है। सेंट्रल यानी केंद्रीय चारागाह और भूसा अनुसंधान संस्थान ये झांसी में स्थित है। ऊतक संवर्धन प्रयोगशाला, दोस्तों ऊतक संवर्धन प्रयोगशाला लखनऊ में स्थित है और school of paper technology Saharanpur में। सहारनपुर में जो हमारा पेपर है उसका उत्पादन या पेपर निर्माण होता है, कागज़ का निर्माण, बहुत सारी कागज़ की फैक्ट्रियां सहारनपुर में स्थित हैं और कागज़ या पेपर पर शोध के लिए school of paper technology Saharanpur में स्थित है। दोस्तों केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान, central sub horticulture sub tropical horticulture institute Lucknow में स्थित है। केंद्रीय ग्लास एवं सिरेमिक अनुसंधान संस्थान खुर्जा बुलंदशहर में स्थित है। केंद्रीय ग्लास एवं सिरेमिक अनुसंधान संस्थान खुर्जा बुलंदशहर में। इसी प्रकार दोस्तों उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद ये लखनऊ में स्थित है और नेशनल बॉटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये भी लखनऊ में स्थित है। Central institute for research on cattle ये मेरठ में है और इंडस्ट्रियल टॉक्सिकोलॉजी रिसर्च सेंटर, इंडस्ट्रियल औद्योगिक विष विज्ञान रिसर्च सेंटर लखनऊ में स्थित है दोस्तों। Indian Institute of Handloom Technology, ये हथकरघा तकनीकी संस्थान, भारतीय हथकरघा तकनीकी संस्थान वाराणसी में स्थित है। National Bureau of Fish Genetic Resources, ये आपका लखनऊ में है। और नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ ऑप्थल्मोलॉजी, ये सीतापुर में स्थित है दोस्तों। नेहरू नेत्र विज्ञान संस्थान या नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ ऑप्थल्मोलॉजी, ये सीतापुर में स्थित है। National bio fertiliser development centre Ghaziabad में है। और National Centre for Agro Forestry, National Centre for Agro Forestry Jhansi में स्थित है। इंडियन ग्रेन स्टोरेज इंस्टीट्यूट दोस्तों हापुड़ में है। और National Academy of Statistical Administration Noida में, National Academy of Statistical Administration Noida में है। एक प्रश्न देखते हैं, राजकीय फल संरक्षण एवं डिब्बा बंदी संस्थान लखनऊ में स्थित है। राष्ट्रीय कथक संस्थान, कथक जो कि उत्तर प्रदेश का एकमात्र जो शास्त्रीय नृत्य है वो कथक है। राष्ट्रीय कथक संस्थान कथक को संरक्षण प्रशिक्षण देने के उद्देश्य से इस संस्थान की स्थापना लखनऊ में की गई है। तो राष्ट्रीय कथक संस्थान लखनऊ में स्थित है। डॉक्टर अंबेडकर पर्यावरण म्यूजियम लखनऊ में है। और पान अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र, पान महोबा पान, महोबिया पान बोला जाता है, पान अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र महोबा में है। उत्तर प्रदेश गन्ना शोध परिषद, दोस्तों उत्तर प्रदेश गन्ना अनुसंधान संस्थान जो है वो आपका लखनऊ में है, लेकिन यदि उत्तर प्रदेश गन्ना काउंसिल यानी शुगर केन काउंसिल जो है, उत्तर प्रदेश sugar cane council Shahjahanpur में स्थित है। Doctor Ambedkar technology for handicapped, doctor Ambedkar technology for handicap, doctor Ambedkar Institute of Technology for Handicapped ये कानपुर में स्थित है। और राजकीय चर्म संस्थान दोस्तों कानपुर में स्थित है। Fragrance and flavour development centre महत्वपूर्ण है। Fragrance and flavour development centre ये जो अपने यहाँ उत्तर प्रदेश में मेंथा ऑयल का उत्पादन किया जाता है उसके शुद्धता की जांच के लिए fragrance and flavour development centre स्थापित किया गया है जो कि कन्नौज में स्थित है। कांच उद्योग विकास केंद्र आपका फिरोजाबाद में स्थित है। फिरोजाबाद में जो फिरोजाबाद की पहचान है मुख्य रूप से कांच उद्योग और चूड़ी उद्योग के लिए है, कांच उद्योग विकास केंद्र यहीं पर स्थित है।
बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट जो कि फार्मूला वन रेस के लिए बनाई गई है, ये ग्रेटर नोएडा में स्थित है। और लेदर टेक्नोलॉजी पार्क, लेदर चमड़ा तकनीकी पार्क दोस्तों, ये बंथरा उन्नाव में स्थित है। तो ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा दो भागों में संपूर्ण उत्तर प्रदेश स्पेशल यानी उत्तर प्रदेश का संपूर्ण सामान्य ज्ञान आपने दो वीडियो में कवर किया है। इसमें हमने मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश के राजनीतिक प्रशासनिक संरचना, उसके मृदा, उसके कला संस्कृति, ऐतिहासिक धरोहर, औद्योगिक विकास, इसके अलावा वन वन्य जीव, साहित्य, पत्र पत्रिकाओं और प्रमुख रूप से हमने उत्तर प्रदेश की जनगणना, नगरीकरण, अनुसूचित जातियों, जनजातियों से संबंधित प्रश्न और मुख्य रूप से हमने उत्तर प्रदेश में जो स्थापित या उत्तर प्रदेश में जो स्थित प्रमुख शोध केंद्र, शोध संस्थान के बारे में पढ़ा। ये सभी प्रश्न उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाली परीक्षाओं के लिए UP Special खंड के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और मैं आशा करता हूं कि जो भी प्रश्न या उत्तर प्रदेश स्पेशल, उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के अंतर्गत जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे, इससे बाहर से कहीं नहीं पूछे जाएंगे। और करेंट अगर जो आपका UP Special के बारे में उत्तर प्रदेश के संबंध में जो करेंट जो न्यूज़ है या करेंट टॉपिक हैं वो आपके तैयार रहेंगे, तो आप संपूर्ण UP Special को इन दो वीडियो से बहुत ही आसानी से, सटीकता से आप परीक्षाओं में प्रश्न आएगा तो उनको सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें।